किस्टीन चेप्टर नमबर क्या है 6.3 का क्या है AD और PM तिर्भूज A, B, C और तिर्भूज जो है P की वार की करमसम माधी काएन है दो तिर्भूज है एक तिर्भूज जिसका नाम है A, B, C और दूसरा तिर्भूज है जिसका नाम है P, Q, R जिसका नाम है P, Q, R दो तिर्भूज है इस दोनों तिर्भूज में हमें क्या पता है कि AD और PM तिर्भूज ABC तो AD पहले आए मतलब तिर्भूज ABC की माधी का है AD माधी का है AD मतलब A, A ये है और D येพवंट है इसकी माधी का है मतलब या भुजा या भुजा के बढ़ जब कि P, Q और तिर्भूज की माधी का है PM है dus PM हो गया मतलब या भुजा या भुजा के मिल्ट गां में और था है कि तरिपुज उreens समरूफ होते हैं तो क्या होते हैं उसके संकत कुझा आपस में संगया है और संगत को नापस में बराबर होते हैं इकी में नामें तो दिया गया है दिया गया है कि तिरभूज A B C सम्रूप है तिरभूज किसके P Q आपके पहुत इसी को संग जब तिरभूज सम्रूप है दोनों तो क्या होगा इसकी पुजा A B इसके पुजा P Q के कामन पाती B C बट्टा Q R और A C बट्टा होगे की नहीं होगे यह पता है ठीक है और क्या पता है ज्याँ देगा और हमें क्या पता है कि D कि इसकी मादी का है that means क्या होगें कि B D जो है वह बड़ाबर किसके और संगा रहना और क्या है Q Q M बड़ाबर किसके Q M बड़ाबर होगा मादी का है मतंब मद्धे बिल्टा तो बड़ाबर होगे तो साथ ही जाब तरह बुसज़ समरूप है तो संगाहत क्या ही आपस में A बड़ाबर होगा क्यू और C या क्यज़े दा बात है सिथ क्या करना है सब तो हमें यही बतादेता है सिथ करना की कहा चलनांना है क्या मेँ चलना है देखो, AB by PQ बड़ाबर AD by P, यह क्या, AB by PQ, AB by PQ, AD by P, इस से नमको ऐसा लगा, कि यह ट्रेंगल बन रहा है, और यह ट्रेंगल बन रहा है, क्या तुम लोग को लग रहा है? भुजा समानुपाती का होता है, जब दोनों त्रिबुज समरूप हते हैं, अगर हम यह त्रिबुज यह त्रिबुज के समरूप पुरब कर दिये, तो हम बहुत असानी से बोल सकते हैं ढ़लाबस में, तो हम लोग क्या करेंगे, इस पर बरद करेंगे, त्रिबुज AB by D में PQ बराबर BC बट्टा QR बराबर AC बट्टा यह क्या है, हमने दिया गया है, यह चीज हमें दिया गया था, BT क्या है, चुकि BC का मद्र बिनुद D है तो BT दूरी को क्या कर सकते है, BC का आधा कर सकते है उसी परकार QM दूरी को क्या बोल सकते है, QR का आधा जिसको हम आधा लाए आ सकते है क्या रिखेंगे, AB बट्टा PQ बरावर हाफ BC बट्टा हाफ QR खुझी कर, बरावर AC बट्टा PR AC बट्टा PR चुकि D और M जो है, क्या जी है? BC की माधी का है, और M जो है QR की माधी का है माधी का है मतलब क्या करना है? दो बरावर हाफ में बाटना, यानि BT का क्या साइज होगा? तो भेंगे न, BC का आधा साइज होगा QM का क्या साइज होगा? तो QR का आधा होगा तो लिख दिया आधा This implies AV बट्टा PQ बरावर BC का आधा BC का आधा, that means BT, अब BT ही क्यों लिए? क्योंकि हमें प्रूब्ड करने में EC ट्रेंगल में चलना था नहीं चलना था, EC ट्रेंगल का पार्ट था QR में का लिख सकते हम लोग QM का आधा ठीक है? अगर इस पार्ट का होता था हम लोग DC लेते और MR लेते लेकिन हम लोग को इस पार्ट में ही चलना था ठीक है? यह सौन्या आ गया? बढ़ावर किसके? AC बढ़ता PR के कोजी कट नहीं है, चलो अब हम लोग आते हैं तिर्भूज ABD और तिर्भूज PQM में यह दोनों तिर्भूज उध्यास देखना तुम्हें एक चीज़ तो पता है कि AB बट्टा जो है PQ इक्वल रेशियो में हमने यह बात प्रूप कर चुका है BD बट्टा किसके? तो BD बट्टा QMB तो दो भूज आप मिला चुके हैं दो साइड मिल चुका है यह क्या किये हैं लोग उपर सिध कर चुके हैं नहीं सिध किये थे यह पर सिध कर चुके हैं यह बात हो साथ ही एंगल B जो होगा वह एंगल QK बराबर होगा दो साइड मिल गया एंगल नियम कौन मना SAS इसलिए ट्राइंगल ABD सिमिलर ट्राइंगल P Q MK SAS सम रूप ता कसा उटी से जब तिरहूज सम रूप होँगे तो संगात होजा क्या होँगे समानूप पाती होँगे इसलिए क्या बोलेंगे हम लोग AB बट्टा PQ बराबर होगा किसके AT बट्टा PMK इस परकार यह बात से दोता है सान्या आग्या? क्या प्या प्याओ वाड़ प्याओ प्याओ झाल झाल